नमस्कार, मैं शम्शी फिर्दॉस और आप देख रहे हैं बिहार टीवी कुरोना वाइरस के बरते संकर्मन को रोकने के लिए किस दिनों का लॉगड़ॉन बुलाया गया है इस दोरान लोग अपने घर से भी बाहर नहीं निकल पा रहे हैं फिलहाल 14 अपरिल तक लॉगड़ॉन रहेगा इस दोरान सरकार कई फायदे भी लोगों तक पहुँचा रही है लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनका वोटर आइडी और अधार कार्ड में गलतियों के कारण वे सरकारी फायदा का लाब नहीं उठा पा रहे हैं इस दोरान आप घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं तो फिर आप ये गलतियां भी नहीं सुधार सकते हैं लेकिन इसके लिए परेशान होनी की जरूरत नहीं है आप घर बैठे भी अधार कार्ड और वोटर आईडी कार्ड से जुड़ी गलतियों को ठीक करवा सकते हैं सबसे पहले वोटर आईडी कार्ड की बात करते हैं यदि आपको वोटर आईडी कार्ड में किसी तरह की गड़ बड़ी है तो आप घर बैटे ही इसे सही करवा सकते हैं इसके लिए आपको सबसे पहले राश्ट्रिय मतदाता सेवा पोर्टल www.nvsp.in पर लॉग इन करना होगा उसके बाद आप अपनी जरूरत के सेक्शन पर क्लिक कर आप उसको सही कर सकते हैं नाम और पता ठीक करवाने के लिए फॉर्म 8 में वोटर आईडी कार्ड का नंबर भड़ना होता है और इसके साथ ही आपको सही नाम और सही पता डालना होगा पता में बदलाओ के लिए आपको सही दस्ता वेज अपलोड करना होगा पता में सुधार के लिए अधार कार्ड, बैंक पास्बुक, ड्राइविंग लाइसेंस या पास्पोर्ट चैसे डॉक्यूमेंट को अपलोड कर आप इसको सही कर सकते हैं फोटो में बदलाओ के लिए आपको प्रेसनल डिटेल पर क्लिक करना होगा जहां जाकर आप अपना नया फोटो अपलोड कर सकते हैं एक महीने में नया फोटो अपलोड हो जाएगा अभी लॉक्ड़ॉन की वज़े से देश भर में सभी आधार केंद्र और आधार कारियाले बंद है आधार हेल्पलाइन 147 केवल संचालित मोड में है U.I.E.D.A.I. ने जानकारी दी है कि इस दोरान आउनलाइन सुविधाएं उपलब्द रहेंगे मतलब M.A.D.A.R. एप का इस्तिमाल कर सकते हैं घर बैठे अधार में पता बदलने या फिर मोबाइल नमबर रेजिस्टर्ड अपलोड करना जैसी सुविधाओं का लाब आउनलाइन उठा सकते हैं धन्यवाद इसी परकार की ताजा खबर तुरंद पाने के लिए हमारे चैनल बिहार टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आकन को प्रेस करना ना भूलें